तो हम बात कर रहे थे शनि की महादशा के बारे में। जब कन्या लगन में विभिन्न भावों में शनि स्थित होते हैं तो अपनी महादशा में शनि आपको क्या-क्या रिजल्ट दे सकते हैं। इस वीडियो में अभी हम बात करेंगे सप्तम भाव के बारे में। अगर किसी जातक का सप्तम में कन्या लगन में शनि स्थित हो तो महादशा के आने पर आपको क्या-क्या रिजल्ट मिल सकते हैं। देखिए, सप्तम भाव गुरु का भाव है, गुरु की राशि है मीन राशि, और आपका शनि आपके चार्ट में पांचवें और छठे भाव का प्रतिनिधित्व करता है। ऐसे में सप्तम भाव में शनि का स्थित होना यहाँ पर आपको कुछ हद तक काफ़ी सारे इश्यूज दे सकता है, डोमेस्टिक लाइफ से रिलेटेड इश्यूज भी और साथ-साथ में कैरियर से रिलेटेड इश्यूज भी। तो यहाँ शनि की दशा उतनी अच्छी साबित आपके लिए नहीं होगी। इसके लिए आपको काफ़ी हार्डवर्क करना पड़ेगा, काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी लाइफ में और काफ़ी ज़्यादा चुनौतियाँ आपके सामने आएंगी। शनि का यहाँ स्थित होना आपके जीवन साथी की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। अगर शनि की दशा आती है तो स्वास्थ्य को लेकर काफ़ी ज़्यादा चुनौतियाँ आ सकती हैं। जीवन साथी के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग होना, जीवन साथी के साथ कुछ ज़्यादा एक्सपेक्टेशन आपकी होना और वो पूरी नहीं होना, इस वजह से आपको मैरिड लाइफ पर एक नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। इसके अलावा आपस में बहुत ज़्यादा अनबन होने की वजह से कोई विवाद या कलह हो सकती है और यहाँ तक कि मामला कोर्ट केस तक पहुँच सकता है। तो यहाँ शनि का प्लेसमेंट मैरिड लाइफ के हिसाब से महादशा के दौरान उतना अच्छा साबित नहीं होगा। अब यहाँ शनि स्थित है तो आपको काफ़ी रिजिड बनाएगा, फैसले लेने के मामले में आपको बहुत ज़्यादा कठोर बनाएगा और इसी कठोरता की वजह से आपको डोमेस्टिक लाइफ और अपने करियर के इश्यूज भी आ सकते हैं। देखा जाए तो यहाँ शनि है वो आपका पंचमेश और छठे घर का स्वामी बनता है। इस वजह से आपको संतान के साथ भी इश्यूज होंगे, अपनी लव लाइफ में इश्यूज होंगे, सेक्सुअल लाइफ में इश्यूज होंगे। इसके अलावा यहाँ हम शनि को उतना अच्छा नहीं मान सकते। हाँ, यहाँ शनि स्थित है तो आपके जब शनि की दशा आ रही है उस समय जीवन साथी आपसे अलग हो सकता है, आपसे सेपरेट हो सकता है, या फिर हम बोले वो काफ़ी ज़्यादा अध्यात्म की तरफ झुक सकता है। इसी तरीके से ऐसा शनि आपको बिजनेस के मामले में भी उतार चढ़ाव काफ़ी ज़्यादा देगा, बिजनेस में लॉस दे सकता है, कुछ गलत डिसीजन की वजह से या बहुत ज़्यादा गुस्से में आके या तनाव में आके कुछ गलत फैसले हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपको अक्सर नुकसान होता रहेगा। तो यहाँ चुनौती भरा समय रहेगा शनि की दशा के दौरान। अब 19 वर्ष की शनि की महादशा है और अगर आपका गुरु का संबंध शनि से है तो मैरिड लाइफ पर फिर भी इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। हाँ, कुछ हद तक आपको फिर बिजनेस करने के मामले में या पार्टनरशिप में कुछ हद तक अच्छे रिजल्ट आ सकते हैं। यहाँ शनि स्थित है तो शनि के साथ कोई अन्य ग्रह स्थित है क्या, ये भी आप जरूर चेक कर लें, और आपके लगन में कोई ग्रह स्थित है क्या, ये भी आपको चेक करना पड़ेगा। अब देखिए, सप्तम का शनि है तो ऐसे में शनि की दशा के दौरान आप जिस प्रकार का एप्रिसिएशन चाहते हैं अपने काम में या अपने बिजनेस में, उस प्रकार का आपको नहीं मिलेगा। जिस प्रकार की पहचान आप बनाना चाहते हैं अपनी, उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की आपको ज़रूरत पड़ेगी, हार्डवर्क की ज़रूरत पड़ेगी। हाँ, ऐसा शनि आपको कुछ ओवरसीज़ कनेक्शंस के थ्रू फ़ायदा दे सकता है, कुछ विदेशों के थ्रू लाभ दे सकता है, बट ये हेल्थ को भी काफ़ी ज़्यादा डैमेज करेगा, आपकी खुद की हेल्थ को भी और आपके जीवन साथी की हेल्थ को भी।
इसके अलावा बहुत सारे ऐसे कठोर निर्णय आपके हो सकते हैं जो कि वास्तव में गलत हो सकते हैं, तो अपने निर्णयों पर आप हमेशा गौर करें। इसके अलावा देखा जाए तो इस प्रकार का शनि वास्तव में आपको कोई भी अच्छे से प्लानिंग नहीं करने देगा किसी भी काम की, तो करियर से रिलेटेड इश्यूज रहेंगे। साथ साथ में जीवन साथी से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन की वजह से या जीवन साथी को आप बहुत ज़्यादा डोमिनेट करते नजर आएंगे, ये स्थिति भी आपके लिए उतनी अच्छी साबित नहीं होगी। देखा जाए तो ऐसा जातक अपने काम पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करेगा और मैरिड लाइफ को ऐसा जातक काफ़ी ज़्यादा सीरियसली लेगा। अब देखिए, हो सकता है आपका शनि की दशा के दौरान मैरिज हुआ हो। अगर शनि की दशा के दौरान मैरिज हुआ हो तो बहुत अच्छी बात होगी, स्टार्टिंग में आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता हुआ जीवन साथी नजर आएगा। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे शनि की दशा आगे बढ़ेगी वैसे वैसे आपके जीवन साथी का जो स्वभाव है, जो उनकी प्रवृत्ति है, वो काफ़ी ज़्यादा बदली हुई नज़र आ जाएगी। शनि यहाँ है तो अपने फैसलों में आपको काफ़ी कठोर बनाता है, काफ़ी रिजिड बनाता है, चाहे वो बिजनेस पर्पज हो, चाहे आपका मैरिड लाइफ हो, चाहे आपका संतान से जुड़े हुए मामले हों। इसके अलावा ऐसा जो शनि है अपनी महादशा के दौरान आपको जीवन साथी के थ्रू धन का नुकसान करवा सकता है, जीवन साथी के थ्रू आपको कुछ मुकदमे वगैरह में फंसा सकता है, जहां पर आपको काफ़ी ज़्यादा लॉसेस हो जाएंगे। इसके अलावा देखा जाए तो आप इस शनि की दशा के दौरान अगर कोई लोन वगैरह ले लेते हैं अपने बिजनेस के लिए या अपने घरेलू कार्य के लिए, तो उसमें भी आपको काफ़ी नुकसान देखने को मिलेगा। अब देखिए, ज़्यादातर केस में यहाँ अगर गुरु का संबंध शनि से है तो फिर भी मैरिड लाइफ पर तो नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा। हाँ, फिर कुछ हद तक शनि के जो रिजल्ट हैं बेहतर हो सकते हैं और अन्य मामलों में। तो उसके बाद हम अब सबसे पहले देखेंगे शनि की दृष्टियों को। हाँ, हो सकता है शनि की महादशा आपको कौन से एज पीरियड में आ रही है, जैसे कि बहुत लेटर एज में आ रही है, बहुत अर्ली एज में आ रही है या मिड एज में आ रही है, तो इसका भी अलग-अलग असर आपके ऊपर हो सकता है। तो सबसे पहले शनि की जो तीसरी दृष्टि पड़ेगी वो आपके नौवें घर पे पड़ेगी। नौवें घर पे पड़ने की वजह से ऐसे में आपको अक्सर ऐसा शनि विदेश यात्रा और आध्यात्मिक यात्राएं देता रहेगा। बार-बार इधर-उधर ट्रैवल करने से आप थोड़ा सा स्टेबिलिटी थोड़ा कम देखेंगे स्टार्टिंग में। इसके अलावा देखा जाए तो शनि नाइन्थ हाउस को जब भी देख रहे हैं, ऐसे में आपको कुछ नया सीखने की प्रवृत्ति अच्छी देते हैं, अपने फैसलों में एक बहुत अच्छी स्थिति देते हैं जहां पर आप खुद फैसले ले सकते हैं। ज़्यादातर फैसले आप खुद करेंगे, अपने जीवन साथी को भी आप डोमिनेट करते नजर आएंगे। इसके अलावा देखा जाए तो शनि का नाइन्थ हाउस से संबंध है तो निश्चित रूप से जातक का हायर एजुकेशन वाला पक्ष बहुत मजबूत रहेगा शनि की दशा के दौरान, और वो विदेश यात्रा करेगा तो हो सकता है अपने स्टडी पर्पज़ के लिए या अपने बिजनेस पर्पज़ या अपने काम, किसी भी अन्य काम के पर्पज़ की वजह से हो सकता है। साथ साथ में देखिए यहाँ पर जीवन साथी के लिए ये स्थिति उतनी अच्छी साबित नहीं होगी। इसके अलावा देखा जाए तो कुछ हद तक आपके अपने जो रिलेटिव्स हैं, अपने पिता हैं, उनके साथ आपके संबंध थोड़े बिगड़े हुए रह सकते हैं।
इसके बाद शनि का दृष्टि पड़ता है आपके लगन पे। देखिए, लगन पर जब भी शनि की दृष्टि पड़ रही है, ऐसे में वो मान सम्मान और प्रतिष्ठा तो आपको हासिल नहीं होगी जो आप वास्तव में चाहते हैं, और आप एकदम साधारण सा जीवन जीना पसंद करेंगे, बहुत ज़्यादा कोई आपको भौतिकता पसंद नहीं आएगी। इसके अलावा आप ज़्यादातर जो पैसा होगा शनि की दशा के दौरान जो आप अर्जित करेंगे, धन लाभ जो अर्जित करेंगे, उसको आप खुद के लिए कभी-कभी यूज़ नहीं कर पाएंगे। वो आपका जो पैसा है वो अन्य कार्यों में ही निकल जाएगा, आपके घरेलू कार्यों में, आपके प्रॉपर्टी से रिलेटेड कार्यों में, या जो भी हमारे जो घरेलू कार्य अन्य कार्य होते हैं उनमें आपका पैसा खर्च हो जाएगा, या किसी ना किसी विवाद में पैसा चला जाएगा। ये आपके लिए एक बहुत बड़ा परेशानी का कारण बन सकता है शनि की दशा के दौरान। हाँ, शनि की दशा के दौरान आप थोड़ा वीक फील कर सकते हैं, काफ़ी बार आपको अपने अंदर एनर्जी फील नहीं होगी, लेकिन आप जो भी काम करेंगे उसमें बहुत ही ज़्यादा दृढ़ता रहेगी, आत्मविश्वास रहेगा, कॉन्फिडेंस बहुत हाई लेवल का रहेगा, पर आपको थोड़ा सा निर्णय जो है सोच समझ कर लेना पड़ेगा। अगर आपका चंद्रमा शनि से प्रभावित हो रहा है चार्ट में, या चंद्रमा का कोई भी कनेक्शन शनि के साथ है, तो ऐसे में आपको मानसिक रूप से कुछ इश्यूज आ सकते हैं डोमेस्टिक लाइफ और जो आपका जो प्रोफेशन है, अगर आपका बिजनेस है तो बिजनेस में एक अच्छा बैलेंस आप नहीं क्रिएट कर पाएंगे। इसके बाद शनि दृष्टि डालते हैं आपके फोर्थ हाउस पे। देखिए, फोर्थ हाउस को शनि द्वारा देखा जाना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे में आपको अपनी प्रॉपर्टी या अपने खुद के घर परिवार से उतना ज़्यादा लगाव नहीं रहेगा। बहुत ज़्यादा कठोर फैसले आप अपने परिवार और अपनी प्रॉपर्टी वगैरह को लेकर कर सकते हैं। यहाँ पर जातक को डोमेस्टिक लाइफ का इश्यूज बना ही रहता है लगातार, और वो इन सब को हैंडल करता ही रहता है। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं प्रोफेशन वाइज या करियर वाइज एक अच्छी स्थिति फिर भी है, लेकिन रिलेशनशिप वाइज और अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने के हिसाब से ये उतनी अच्छी स्थिति नहीं रहेगी शनि दशा में। अब कोई जातक ऐसा हो सकता है जिसको ये दशा बहुत ही अर्ली एज में आ रही है। अगर आपको बहुत अर्ली एज में इस प्रकार की दशा आ रही है तो काफ़ी कठोर बनाती है, शुरू में काफ़ी अकेलापन दे सकती है, लेकिन आपको आत्मनिर्भर बनाना शनि जरूर सिखा देंगे या आत्मनिर्भर बना देंगे। देखा जाए तो इस प्रकार का जो शनि है आपको खुद के जो फैसले हैं खुद लेने के लिए प्रेरित करेगा और वास्तविकताओं से आपको अवगत करवाएगा, तो बहुत ही छोटी एज में आप में मैच्योरिटी आ सकती है। इसके अलावा ऐसा शनि अगर आपको मिड एज में दशा आती है तो मिड एज में बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करना पड़ेगा और मैरिड लाइफ के इश्यूज जो मैंने बोला आएंगे। इसके अलावा हो सकता है कोई जातक जिसको बहुत ही लेट एज में ये दशा आ रही हो, लेट एज में दशा आने की वजह से उतना ज़्यादा मान सम्मान जातक को नहीं मिलता, लेकिन फिर भी एक अच्छी अच्छी स्थिति बनी रहती है आपकी, एक ओके ओके स्थिति हम बोल सकते हैं। इसके अलावा कुछ स्वास्थ्य संबंधी इश्यूज आ सकते हैं और देखा जाए तो धन लाभ के लिए शनि फिर ओल्ड एज में अच्छा रहेगा। इसके अलावा आध्यात्मिक रुझान के लिए भी ओल्ड एज में शनि की दशा आपके लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। इसके अलावा देखा जाए तो ज़्यादातर जातकों को ये ओल्ड एज में अगर दशा आती है तो विदेश यात्रा हो सकती है, कोई आध्यात्मिक टूर हो सकता है। तो इस प्रकार से शनि आपको महादशा के दौरान रिजल्ट देंगे जब वो सप्तम भाव में स्थित होंगे।